Hi everyone, welcome back to my channel Divinity Tarot 6 where truth always exposes darkness. तो कैसे हैं सब लोग? I hope everyone is fine and you are taking good care of your health. तो आज का जो टॉपिक है गाइस वो है candle wax prediction on the water और आज हम देखेंगे कि आपके पर्सन आपको किस हद तक चाहते हैं, क्या कहना चाहते हैं वो एंड डेफिनेटली उनका इंटेंशंस क्या है, ठीक है, currentfeelings अपडेट क्या है। सो ऑफ कोर्स टाइमलेस है, कलेक्टिव है for all zodiac signs and it is a general prediction. Channel को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें, Instagram में फॉलो करें, Instagram का जो आईडी है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे दिया हुआ रहेगा। You can also subscribe my another channel. So let's get started guys. यहाँ पे अगर उनके गलत इरादे हैं तो भी हम आपको बता देंगे, अगर नेक इरादे हैं तो भी हम बताएँगे। जान के रखिए एक जनरल prediction है, दूसरा है कि feelings will change over the time, ठीक है। So take it whatever it resonates and leave the rest guys. So universe, spirit guides and angels, please guide me in the right direction कि मेरे जो व्यूअर्स है उनकी ज़िंदगी में उनके पार्टनर किस तरह से चाहत रखते हैं, क्या कहना चाहते हैं, क्या करना चाहते हैं आगे, प्लीज़ बताएँ यूनिवर्स। आप फोकस रखिए अपने पर्सन के ऊपर। यूनिवर्स प्लीज़ गाइड करें, यूनिवर्स प्लीज़ गाइड। आपके पर्सन कम बोलते हैं, बहुत ज़्यादा स्लो स्पीकर, इतना धीमी आवाज़ में मतलब, मतलब बात करेंगे ना कि कहीं ना कहीं पे आस मतलब आप सामने बैठ के शायद वो नहीं सुन पाओगे। अपने वॉइस मॉड्यूलेशन बहुत अच्छा से जानते हैं और जब चिल्लाना होगा तो बहुत मतलब इतना जोर से चिल्लाएँगे कि पूरी मतलब आपके जो आसपास वाले हैं वो भी सुन लेंगे। ओ my God, I can see their eyes very soft, ठीक है। उनके आंखों मुझे मतलब आंखों के जो नरमियाँ मतलब जैसे बोला जाता है ना गम में, तब उनकी आंखें उस तरह से हो रहे हैं। यहाँ पे ना पान पत्ते जैसा आ रहा है यहाँ पे। हम्म, I can find the letter J over here. Jay, Jayesh, Jitendra, Jigyasa, Jaya, Jignesh. हम्म, देखो आप बेसिकली जो मुझे यहाँ पे दिख रहा है चारों तरफ से आपके पर्सन जिस खानदान से ही ताल्लुकात रखते हैं या जिस खानदान में है वो, वहाँ पे जिस तरह से ट्रेन्स काफ़ी कैंसिल हो जाते हैं जब सर्दी के समय आता है, क्योंकि कोहरा मच जाता है, राइट।
तो आपके पर्सन, ठीक है, उस परंपरा के अनुसार अगर नहीं चल रहे हैं, क्योंकि उनको, उनका जो फैमिली है, फैमिली वैल्यूज़ है, ट्रेडिशन है, हो सकता है अलग है, आप लोग बिल्कुल अलग है, आप दोनों का खानदान का सोच विचार बिल्कुल 360 डिग्री ऑपोजिट है, लेकिन कहीं ना कहीं पे आपके पर्सन के, आपके घर वाले, आपके पर्सन के जो घर वाले हैं वो आपके पर्सन के सामने हम्म क्या कर रहे हैं, कोहरा मचा दे रहे हैं ताकि आपके पर्सन को क्लियरली दिखे ना और आपके पर्सन आपके तरफ ना आए, ठीक है। तो बहुत ही कोशिश किया जा रहा है उनके मन को, ठीक है, आपके तरफ ना जाए, ठीक है, इसलिए आपके बारे में बहुत ही ज़्यादा मतलब एकदम बेकार सी बातें आपके पर्सन को कहे जा रहे हैं। और ये भी बोला जा रहा है, मतलब धमकी भी दिया जा रहा है कि आप ऐसा नहीं कर सकते, आप उनको शादी नहीं कर सकते या आप उनके साथ ताल्लुकात नहीं रख सकते। अगर आप हस्बैंड वाइफ है तभी भी, अगर आप हस्बैंड वाइफ नहीं है तभी भी, अगर उनका ऑलरेडी एक बार मैरिज हो चुका है तभी भी वो बोल रहे हैं तूने तो देख लिया, शायद इनका फर्स्ट मैरिज भी लव था, तूने तो देख लिया क्या हुआ, अभी हमारे मर्जी से चल, तू क्यों अपने मर्जी से चल रहा है, क्यों अपने मर्जी से चल रही है, देखा ना ऐसे ही अरशद होता है। <clears throat> उस तरह से वो लोग बोल रहे हैं कि नहीं तू ऐसा नहीं कर सकती, तू ऐसा नहीं कर सकता। सो आपके पर्सन बेचारे कैसे आपके सामने आगे आ सकते हैं जहाँ पे इतना रुकावट, ठीक है, क्योंकि वो देखो हर समय, क्योंकि वो अपने फैमिली से डील करते हैं, अगर वो काम भी करने जा रहे हैं तो at the end of the day उनको तो अपने घर में ही लौटना पड़ेगा ना। अभी हो सकता है कि उनकी फाइनेंशियल कंडीशन इतना भी नहीं है कि वो अलग सा घर रेंट में ले लेके वो आपको वहाँ पे लेके जाए, शायद उतना पॉसिबल नहीं है या सोच नहीं रहे हैं उस तरीके से जो मुझे यहाँ पे दिख रहा है। ओके, यहाँ पे क्राउन चक्रा है तो मुझे दिख रहा है आपको इंट्यूशंस काफ़ी ज़्यादा, आपके इंट्यूशंस भी काफ़ी स्ट्रांग हैं, तो आप अपने इंट्यूशंस को भी, ठीक है, चेक करते रहिए कि वो क्या बोलना चाहते हैं, वो क्या कहना चाहते हैं। Make your intuitions very much you can say applicable in your life. Intuitions तो आ रहे हैं लेकिन आप उसको ध्यान नहीं दे रहे हो, आप, आपका ध्यान हट रहा है वहाँ से, आपको सिर्फ और सिर्फ अंधविश्वास है, इस इंसान के ऊपर ब्लाइंड फेथ रख रहे हो आप। जहाँ पे आपकी फेथ होना चाहिए था वहाँ पे नहीं है, जहाँ पे भरोसा होना चाहिए वहाँ पे नहीं है। Okay, the number eleven eleven also you can see, ठीक है, इलेवन इलेवन हो सकता है इस रीडिंग को देखने के बाद, या इलेवन इलेवन आप कंटिन्यूअसली कुछ दिनों से आप देख रहे हो।
Okay okay. इस इंसान की भी दूसरा चीज़ है बाकी लोगों के लिए जो मैं यहाँ पे देख पा रही हूँ, इनके काफ़ी ज़्यादा इल्यूशंस है मतलब माया बहुत ज़्यादा है ड्रीम्स बहुत ज़्यादा देख लेते हैं, सपने बहुत ज़्यादा देखते हैं कि मैं आगे बढ़ूँगा, इस तरह से मेरी ज़िंदगी होगा, ये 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 प्रॉब्लम्स है, ठीक है। जब तक वो चीज़ ना हो पाता है तब तक ये आपको कोई भी कंप्लीट एश्योरेंस नहीं दे रहे हैं या नहीं देना चाहते, क्योंकि अगर आप इनको शायद बोलने भी जाओ कि आपने क्या सोचा है, आगे क्या है, तो शायद ये बोल देंगे मैंने अभी फैसला नहीं किया, अभी फैसला मैं नहीं ले सकता, नहीं ले सकती, क्योंकि मैं अपने करियर में कुछ करके दिखाना चाहता हूँ या चाहती हूँ। Okay, they want to be at the top position. Okay, दूसरा चीज़ है जो मुझे दिख रहा है, कुछ लोग यहाँ पे कार्तिक महीने में आपका जन्म हुआ है, कुछ लोगों के लिए it's a strong indication, Kartik महीने में किसी का जन्म हुआ है, मे बी कार्तिक इसका नाम भी हो सकता है। आप जानते हो लॉर्ड कार्तिक कौन है? लॉर्ड कार्तिक वही है जो ऐसा माना जाता है architect of the universe, engineer of the universe is Lord Kartik. ठीक है, जब दूल्हा दुल्हन की शादी होती है ना नया नया, तो उनके दोस्त लोग क्या करते हैं, कार्तिक जैसा ही उनके बच्चे हो इसलिए कार्तिक जी को रख जाते हैं। तो फिर उल्टा क्या होता है, फिर कार्तिक जी का पूजा किया जाता है ताकि उनके बच्चे भी कार्तिक जी जैसे हो, लॉर्ड कार्तिक जैसे हो। ओके, आपके पर्सन गाने की भी शौकीन हो सकते हैं and they always send you some music notes और समथिंग, जो मुझे यहाँ पे दिख रहा है कि आप और वो इस म्यूजिक से कनेक्ट होते हैं। ऑफ कोर्स कुछ ऐसा धुन आपको ज़रूर डेली वाइज मिलता है जो उनसे रिलेट करता है। या आप दोनों कोई मूवी देखने गए होंगे कि वहाँ पे कोई पर्टिकुलर सॉन्ग था जो दोनों का ही फेवरेट था और वो चीज़ आपके पर्सन रिपीटेडली सुनते हैं, इवन आप भी। और ऐसे ही आप लोग टेलीपैथिकली एक दूसरे के साथ कनेक्ट रहते हैं। यहाँ पे यू, यहाँ पे वाई इम्पोर्टेंट है। हम्म, देखो यहाँ पे एक तानपुरा आया। हम्म, ऑल राइट, जो मुझे यहाँ पे दिख रहा है, देखो ये ऐसा ही इस कनेक्शन को जाने नहीं दे सकते तो वो आपसे कुछ एडवाइस मांग रहे हैं, वो आपसे कुछ सजेशन लेना चाहते हैं कि इस नाजुक हालात में वो क्या करे। क्या आप उनकी थोड़ी मदद कर सकते हो? तो बहुत अच्छा रहता फिर। कुछ लोगों के लिए अगर आपके पर्सन के साथ आपका नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन है तो आपके पर्सन यही चाह रहे हैं कि आप उनकी कॉल्स को थोड़ा अटेंड करें। ठीक है, हो सकता है कि वो कॉल कर रहे थे, फिर बात भी हुआ आपके साथ, फिर नेक्स्ट टाइम जब उन्होंने कॉल किया तब आपने फ़ोन नहीं उठाया, क्योंकि आपको लगा ये इंसान नहीं मेरे मेरे से कोई ताल्लुकात नहीं रखेंगे, फिर से गेम खेल रहे हैं, इसलिए आपने रख दिया होगा फ़ोन। तो आपको भी तो जानना है जेन्युइन, आप ऐसे ही नहीं बोल सकते कि वो गेम खेल रहे हैं, आपको उनका इंटेंशंस जानना है। तो आप क्यों स्पिरिचुअल वर्ल्ड में हो फिर? आपके तो इंट्यूशन सबसे ज़्यादा स्ट्रांग है बाकी लोगों से, ठीक है। So use your intentions and feel that अगर आपको लग रहा है कि नहीं वो नेगेटिव कुछ ऐसा बोल सकते हैं तो you can leave that, but फिर आप किसी को मौका तो दो, वो यही चाहते एक बार बात करने का मौका दो उनको। वो अपना गलती का एहसास है उनको, रिग्रेट है उनको, लेकिन वो किस तरह से उस सिचुएशन को सॉल्व करे ये वो अभी भी सोच रहे हैं। बहुत बड़े बड़े बिंदी आप अगर पहनते, अगर आप फीमेल है तो उनको बहुत अच्छा लगता है। आई डू फाइंड ये इंसान आपसे ये भी कहना चाहता है, अगर आप कांटेक्ट में भी हो तो आप हमेशा सज सवर के रहो, उनको आपको देखना बहुत अच्छा लगता है। हम्म you are just like a duck to them, पता है आपको, जो सुंदर सा एक डक वो तैरते रहते हैं पानी में, उस तरह से वो आपको महसूस करते हैं। और just like a duck to them. Oh my God. देखो आप कई बार ऐसा हुआ है कि वो आपके मतलब कदमों तले झुकने के लिए रेडी है, लेकिन आप नाराज़ हैं क्योंकि वो आपको वक्त नहीं दे पाते, इसलिए इस बार वो प्रॉमिस कर रहे हैं और करना भी चाहते हैं that everything will be all right. Okay, one time ऐसा समय आएगा कि सब कुछ सही हो जाएगा। ओके, कुछ लोगों के लिए अगर एक न्यू कनेक्शन है, वो ना थोड़ा सा प्लानिंग कर रहे अपने दोस्तों से बोल रहे अरे मुझे इस लड़की या लड़का से प्रपोजल चाहिए या प्रपोज करना है तो मैं क्या करूँ, कौन सा ट्रिक्स अपनाऊँ? ठीक है, वो अपने दोस्तों से बात कर रहे हैं कि किस तरह का ट्रिक्स अपनाया जा सकता है, कैसे नंबर लिया जा सकता है, शायद वो नंबर भी नहीं लिए हैं। हिडन रखे अपना फीलिंग्स, ठीक है, क्योंकि उनको लगता है शायद आप उनकी हैसियत के ऊपर पॉइंट आउट करो, मे भी उनको लगता है, मे भी आप दोनों का प्रोफाइल डिफरेंस है। अगर एक न्यू कनेक्शन है उनके लिए मैं बोल रही हूँ, उनको लगता है कि आप उनको अपने हैसियत के अनुसार, ठीक है, पसंद नहीं करोगे। हो सकता है कि आप थोड़ा सा सीरियस रहते हो, ठीक है, ये आपके कॉलेज के स्टूडेंट हो सकते हैं, मतलब आपके स्टूडेंट नहीं, मतलब स्टूडेंट्स हो सकते हैं, एंड डेफिनेटली दोनों ही इनफैक्ट हो सकते हैं एक ही कोचिंग सेंटर्स में आप लोग जाते हो, क्लासेस लेते हो, मे बी डांस क्लासेस और what ever भी इट इज़, तो उनको लगता है कि yes maybe you will not agree इस तरह से, लेकिन उनको नहीं पता आपके दिल में भी लड्डू फूटते हैं उनके लिए। ओके <laughs> तीन चार हफ्ता हुआ है ये मुलाकात को, कुछ लोगों के लिए ये कनेक्शन तीन से चार साल और उससे ऊपर है। बहुत ओल्ड कनेक्शंस मुझे दिख रहे हैं। लगातार फैमिली इश्यूज यहाँ पे चल रहा है दोनों के साइड से। I do feel like that. Okay okay, और ये क्या चाहते हैं देख लेते हैं आगे क्या सिचुएशन होगा। एरीज, लियो, सजिटेरियस, मेष, सिंह और धनु राशि यहाँ पे इम्पोर्टेंट है। देखो आपके पर्सन को आपको थोड़ा ना अकेले रहने दो उनको, ठीक है, उनको अकेले रहने दो, तब उनको समझ में आएगा। क्योंकि जब तक वो अकेले नहीं रहेंगे ना, जब तक आप उनको बार बार कॉल करते रहोगे, मैसेज करते रहोगे, वो आपकी बातों को समझेंगे नहीं ना वो सुलझ पाएंगे कुछ चीज़ों को। उनको अकेले रहने दो, अकेले में ही वो आंसर्स ढूंढ पाएंगे। और जब तक उनको एहसास नहीं होता है ना, तब तक मुश्किल है, क्योंकि जब तक वो आपके पेन को, दर्द को फील नहीं कर पाते हैं, ठीक है। सो मुझे यहाँ पे दिख रहा है कि yes they feel your pain but not in that manner. जितना आप उनके लिए उतना फील करते हो उतना इक्विवेलेंट, मतलब इक्वली वो नहीं फील करते उतना। उनको थोड़ा सा समय दो, समय से उनको पता चलेगा कि क्या है।
आप अगर बार बार उनके लिए यहाँ पे देखो स्नेक आ चुका है यहाँ पे। स्नेक का मीनिंग दो तरह से मैं हमेशा ही देखती हूँ। एक तो एक रिन्यूअल होता है कनेक्शन में, दूसरा चीज़ होता है कि snake also means the temptation, you need to be alert also. सांप डस भी देते हैं, सांप के पॉइजन से कैंसर की मेडिसिन भी बनता है। तो दोनों दिक से आप देख सकते हो, दोनों वे से आप विचार करके देखो। Strong sexual connections, they want to make it with you. Okay, it's not like अभी तो वो कुछ लोगों के लिए, अगर आप लोग एजेड है अभी तो देखो, आप समझने की कोशिश करो, अभी वो एज नहीं रहा है जहाँ पे घंटों तक आप लोग चैट करोगे या रात में बात करोगे। ये शायद आपको उस चीज़ में उलझाने की कोशिश करेंगे कि ठीक है हम एक साथ बात करते हैं फिर देखते हैं, वो अभी समय नहीं रहा है। फिर आपको मतलब समझ लेना है कि ये सांप के जैसा पेचीदा है, राइट। सो ये कभी भी इस तरह से कमिटमेंट आपको नहीं देंगे। अगर वो आपको कॉन्टिन्यूसली बोल रहे हैं तो क्या हुआ, हम बात करते रहते हैं ना, उसमें क्या है, एक दिन तो मैं वहाँ पे आपके साथ मुलाकात करने के लिए आ जाऊँगा या आ जाऊँगी, तो इसमें कुछ झोल है फिर, ठीक है। सो अगर ये बोल रहे हैं मुझे थोड़ा सा वक्त दे दीजिए, ठीक है, उसके बाद मैं सोच के बताता हूँ या बताती हूँ, that means there is certain at least ten percent also genuine thing is there. But अगर वो आपके साथ हंसी मजाक कर रहे हैं, चैट कर रहे हैं, एकदम फालतू की बात कर रहे हैं, ठीक है, फ्लर्टेशियस बात कर रहे हैं, फिर कुछ ऐसा ही मतलब ऐसा बात कर रहे हैं जो आपको इतना अच्छा नहीं लगता है, you know what I mean, so you start to avoid this person, because ये पर्सन के अंदर फिर कोई भी पोटेंशियल नहीं होगा आपके तरफ आने का। बाकी अगर आपको लगता है कि नहीं ये इंसान को मुझे मौके देने चाहिए क्योंकि मैंने अभी तक इनको एक भी मौका नहीं दिया, ठीक है, मैं आपको इस फ्रेम में आज मैं आपको ओरेकल कार्ड से नहीं एक चीज़ मैं आपको सुनाना चाहती हूँ। मुझे पता है आप लोग जानते हो, फिर भी मैं बताती हूँ। कुछ लोग जानते हैं, कुछ लोग नहीं जानते। लॉर्ड रामा एंड सीता देवी, ठीक है, तो कहीं ना कहीं पे सीता देवी जब वापस आ चुकी थी अपने राज्य में, तो लॉर्ड राम जी मतलब कुछ बहुत सारे लोग ऐसे अफवाहें फैला रहे थे that she was not pure because उनको रावण ने किडनैप कर लिया था। तो कहीं ना कहीं पे सीता जी कभी भी ऐसा नहीं थी, she was pure hearted and very loyal, but फिर भी उनके लॉयल्टी के ऊपर क्वेश्चन किया गया, ठीक है, कि वो कितना वफादार है, वो ऐसा है वैसा है। तो उन्होंने ऐसा बोला था कि कि कहीं ना कहीं पे आ, मैं आग के ऊपर चल लूँगी और अगर मुझे आग ने कंज्यूम कर लिया, ठीक है, मतलब आग में अगर मैं जल गई, इसका मतलब है मैं प्योर नहीं हूँ, समझ रहे हो आप। तो कहीं ना कहीं पे वो आग में चली, फिर भी ठीक है, वो उसमें कोई उनको एक आँच नहीं आया, ठीक है, because she was so pure and very devotional and very loyal. So कहीं ना कहीं पे राम जी फिर उनको बोले नहीं, क्या मुझे विश्वास नहीं, क्योंकि उनको कोई कॉन्स्टेंटली भड़का रहा था, ठीक है, तो जो भी वहाँ पे पब्लिक था। सो कहीं ना कहीं पे उन्होंने बताया कि मैंने प्रमाण तो कर दिया है, फिर भी अगर आप विश्वास नहीं करते तो मैं इस पृथ्वी में ही समा जाती हूँ जहाँ से मैं आई हूँ। तो उन्होंने पृथ्वी में अपने आप को समर्पण कर दिया और वो पृथ्वी के अंदर, वो जो जैसे बोला जाता है, चली गई, ठीक है। सो कहीं ना कहीं पे there is a limit to prove your innocence. हमेशा ही इनोसेंस प्रूफ करने के लिए एक लिमिट होता है। बार बार आप प्रमाण नहीं कर सकते कि आप जेन्युइन है या ऑनेस्ट है या लॉयल है किसी के लिए, ठीक है। आप प्रमाण करने का ज़रूरत नहीं है। If that person is made for you, you will meet this person. अगर ये पर्सन आपके लिए नहीं है तो नहीं है, उसमें कोई और दोहराए नहीं है। Okay, so this is all about today's reading, guys. I hope you like it, and if you like, please do share, subscribe and do comment in the comment section. Till then, take care of yourself and keep watching Divinity Tarot 6 for Truth always exposes darkness and will expose darkness. Thank you guys and love you a lot and take care.